इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी अमलोसेफ 2.5 tablet belongs to a class of medicines known as calcium channel blockers It is used to treat high blood pressure यानी की hypertension and prevent angina यानी की heart related chest pain यह blood pressure को कम करता है और हिर्दे के workload को कम करता है जिससे दिल के दोरे और stroke को रोकने में मदद मिलती है एमलोसेफ 2.5 tablet को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है डोस इस बात पर निर्भर करती है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी condition कितनी गंभीर है आप इसे दिन के किसी भी समय भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं लेकिन इसे हर दिन लगभग एक ही समय पर लेना बहतर है आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर देश मिले हों तब तक इस दवा को लें भले ही आपको ठीक लगे तो भी इस दवा को अपने आप से बंदन करें क्यूंकि उच्छ ब्लड प्रेश के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती बिगर सकती है नियमित एक्सरसाइट से खुद को एक्टिव रखना, अपना वजन नियंतरित करना और स्वस्ताहार खाने से भी आपके ब्लड प्रेश को नियंतरित करने में मदद मिलेगी सबसे सामाने साइड इफेक्ट में सिर दर्द, ठकान, मिचली आना, पेट में दर्द और नींद आना शामिल है यदि इन दुश प्रभावों में से कोई भी आपको परेशान करता है तो अपने चिकित सक से परामर्श करें वे साइड इफेक्ट की रोक थाम करने के या उन्हें कम करने के तरीके बता सकते हैं इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर, हिरदय या किड्नी संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए आप जो भी दवाएं ले रहे हैं, उनके बारे में अपने डॉक्टर को बताएं विशेश रूप से वे दवाएं जो हाई ब्लड प्रेशा या हिरदय की समस्या के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाती है यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है आपको अपना ब्लड प्रेशा नियमित रूप से चेक करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद